22 जनवरी 2024 का वह दिन भारत के इतिहास में महापर्व के रूप में मनाया जाएगा। 500 वर्ष का लंबा संघर्ष खत्म होने के बाद राम जन्मभूमि मंदिर में प्रभु राम का बाल रूप की प्राण प्रतिष्ठा होगी, जिसको लेकर अयोध्या की रात जैसे इंद्र का सिंहासन, अयोध्या की खूबसूरती, अयोध्या की जगमगाहट पूरी त्रेता की तरह नजर आ रहा है। धर्म पथ पर सूर्य देव आने वाले दर्शनार्थ व पर्यटकों का स्वयं स्वागत करते हुए नजर आते हैं। रोड के दोनों तरफ सूर्य स्तंभ सूर्य की तरह चमचमाता हुआ नजर आ रहा है। जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे लता मंगेशकर चौक बीड़ा की धुन पर मन को प्रसन्न कर देने वाला होगा। लता मंगेशकर जी के धुन सुनकर हृदय में शांति मिलती है। अयोध्या को त्रेता जैसी अयोध्या दिखे, इसके लिए उत्तर प्रदेश की सरकार तथा मोदी सरकार द्वारा खूबसूरती से सौंदर्यीकरण भी किया जा रहा है। रात के समय जगमगाती अयोध्या की दुकानों पर सजे लड्डू, प्रभु राम व हनुमान जी के पताका पूरी अयोध्या में लहरा रहा है। रात की रोशनी में इसकी चमक भव्यता पूर्ण होती है। अयोध्या में जगमगाती रोशनी में अयोध्या के भवन व दुकान जो मंदिर का स्वरूप धारण किए हुए हैं, उसकी खूबसूरती पर्यटकों का मन मोह लेती है। प्रभु राम की धुन पे नृत्य कर रही अयोध्या, सबके दिलों में बसते हैं राम। पूरा नजर इस समय राममय का वातावरण आ रहा है। इतना ही नहीं, रात के समय मठ मंदिरों में आरती की गूंज, जगह जगह पर एलसीडी के माध्यम से प्रभु राम की लीला राम भक्त बड़ी रात तक देखते हैं। इतना ही नहीं, रामधुन में मगन राम भक्त भोर होते ही तीन बजे से सरयू में स्नान करके मठ मंदिर में दर्शन पूजन के साथ अपनी दिनचर्या की शुरुआत भी करते हैं।